जय हिंद दोस्तों। भारत के फिफ्टी चीफ जस्टिस जो हैं sanjeev khanna, जिनको सब लोग जानते होंगे, कई तरह के जजमेंट्स में जो है इन्होंने अपना बहुत सारी भूमिकाएं निभाई हैं। करेंटली ये छः महीने के लिए जो है इनका कार्यकाल है और ये भारत के इक्यावनवें यानी फिफ्टी वन चीफ जस्टिस जो है बने हैं। तो दोस्तों इनके कार्यकाल में यानी कि जब ये supreme court के जज थे तो इन्होंने कई तरह के जो है अलग बड़े-बड़े जो है क्रांतिकारी फैसले दिए हैं। उन्हीं क्रांतिकारी फैसलों को जो है आज हम लोग इस लेक्चर के अंदर जो है समझने वाले हैं। यानी कि जो हमारे पुराने चीफ जस्टिस के बारे में आपने फिफ्टी चीफ जस्टिस जो हमारे डी वाई चंद्रचूड़ है, इनके जजमेंट के ऊपर भी मैंने एक आपको लेक्चर दिया है, वो आप देखेंगे, इनके सभी इंपॉर्टेंट जजमेंट्स हैं। और जो हमारे फिफ्टी वन जो चीफ जस्टिस हैं, इनके जजमेंट यानी इंपॉर्टेंट जजमेंट जो है अब तक का सबसे क्रांतिकारी जजमेंट जो है आज हम लोग इस वीडियो में समझने वाले हैं। इनके छः महीने के कार्यकाल की शुरुआत हो रही है। चलिए तो समझते हैं दोस्तों। बेसिकली अगर आप देखें तो पहला जो केस है, चूंकि supreme court के जज है तो इन्होंने कई तरह के जो है जजमेंट दिए होंगे। इसके पहले इन्होंने कई तरह के जो है अपने जजमेंट में जितनी बातें बोली हैं उसमें कुछ ऐसे जजमेंट हैं जो आम जनता की ज़िंदगी पर भी प्रभाव डालते हैं। जैसे कि पहला जजमेंट अगर आप देखें तो पहला जजमेंट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़रूरी है, ध्यान से देखिएगा, association for democratic reform versus union of India 2024 का मामला। ये रिसेंट मामला है दोस्तों। इसमें पांच जज की बेंच थी, जिसमें आप देखें डी वाई चंद्रचूड़, इसके साथ जो है न्यायमूर्ति पारदीवाला, इसके पा, पादरी, इसके बाद न्यायमूर्ति बी आर गवई, न्यायमूर्ति मनोज मिश्रा और न्यायमूर्ति जो है संजय खन्ना। ठीक है, यानी कि हमारे करंट चीफ जस्टिस 51 चीफ जस्टिस। ठीक है, तो ये जो है आपके आ, इस पांच बेंच में पांच जजों की बेंच थी। इस मामले में मुख्य विषय क्या था तो गुमनाम चुनावी बॉन्ड योजना की संवैधानिक वैधता। हाल ही में जो है जो इलेक्शन बॉन्ड को, इलेक्ट्रोल बॉन्ड को लेकर जो है आपको जजमेंट देखने को मिला था। देश में हाहाकार मच गया था इलेक्ट्रोल बॉन्ड को लेकर, जो बड़े-बड़े खुलासे भी हुए थे इसमें। तो ये जो जजमेंट था इसमें शामिल थे हमारे 51 चीफ जस्टिस। अब इसमें आप देखें तो निर्णय क्या दिया था supreme court ने? supreme court ने चुनावी बॉन्ड योजना को सर्वसम्मति से रद्द कर दिया था। यानी कि इसके साथ यह निर्णय लिया कि यह भारतीय संविधान की अनुच्छेद उन्नीस वन एक के तहत उल्लेखनीय सूचना के अधिकार का उल्लंघन करती है, राइट टू इंफॉर्मेशन का जो है, राइट टू इंफॉर्मेशन का उल्लंघन करती है। और कोर्ट ने राजनीतिक धन में पारदर्शिता की आवश्यकता पर जोर दिया और लोकतंत्र प्रक्रिया को बचाने के लिए इसे जरूरी बताया। दोस्तों सोचिए कितना बड़ा एक, एक ये जजमेंट था जिसमें जो है हमारे करेंट चीफ जस्टिस जो है शामिल रहे हैं। तो ये जजमेंट की वजह से जो है इलेक्ट्रल बॉन्ड, जिसमें कोई भी व्यक्ति जो है किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को जब चंदा देता था तो उसका नाम वगैरह जो है आरटीआई वगैरह में नहीं डालते थे, इन्फॉर्मेशन नहीं बताते थे। ये जो जजमेंट की वजह से जो है इलेक्ट्रल बॉन्ड को ही जो है रद्द कर दिया गया दोस्तों। तो ये एक सबसे बड़ा जो है आम जनजीवन में जो है आपके लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है जानना। अगला जो जजमेंट है जिसमें इन्होंने अपना योगदान दिया वो था arbitration agreement under arbitration and cancellation act 1996 and Indian stamp act 1899। इस एक्ट में 2023 का ये मामला है दोस्तों। इसमें अगर आप देखें सात जज की बेंच इसमें जो है आपकी बैठी थी। मुख्य विषय ये था कि जो बिना स्टैम्प के, स्टैम्प का इस्तेमाल जो है आम जीवन में हम लोग करते हैं, हर तरह से एफिडेविट बनवाने में हम लोग करते हैं, है ना, रेंट एग्रीमेंट बनवा रहे हैं उसमें भी स्टैम्प लगता है, कई तरह की चीज़ों में आप स्टैम्प का इस्तेमाल करते हैं। अब यहाँ पे मुख्य विषय इस केस का ये था कि बिना स्टैम्प वाले या अपर्याप्त स्टैम्प वाले मध्यस्थता समझौते की परिवर्तनीयता, ठीक है, यानी कि उसकी उसके यानी कि स्टैम्प जो है, जो बिना स्टैम्प वाले जो डॉक्यूमेंट्स है, कॉन्ट्रैक्ट हैं, उसके ऊपर ये बात करता है, ठीक है, उसके ऊपर ये जजमेंट था। अब इसमें supreme court ने यह निर्णय स्पष्ट किया था कि जो बिना स्टैम्प वाले, जो आपके स्टैम्प वाले समझौते अमान्य नहीं होते, बिना स्टैम्प वाले जो समझौते यानी कि जो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं उसको अमान्य नहीं होते हैं, बल्कि उन्हें साबित करने से पहले सही तरीके से स्टैम्प शुल्क का भुगतान किया जाना चाहिए। यह निर्णय जो है मध्यस्थ कानून और स्टैम्प अधिनियम के बीच में संबंध में स्पष्ट करता है। तो ये एक जो है आपका स्टैम्प जो कि आम जीवन में जो है हम लोग बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं कॉन्ट्रैक्ट करने में, हमेशा जो है आजकल जैसे होता है ना कि लोग किसी से पैसा उधार भी लेते हैं तो लोग जो है उसे स्टैम्प पेपर पे लिखवा लेते हैं, कई तरह की चीज़ें आपको दिखती है। एक उदाहरण के तौर पे मैं आपको ये बताया। तो स्टैम्प का जो इस्तेमाल जो किया जाता है, तो ये जो स्टैम्प है इसके ऊपर जो है जजमेंट जो है इन्होंने दिया, जो कि काफ़ी ज़्यादा जो है इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगला जजमेंट है शिल्पा शैलेश वर्सेस वरुण श्रीनिवासन। ये जो जजमेंट है 2023 का ये मामला है और इसमें पांच जज की संवैधानिक बेंच बैठी थी दोस्तों। और इसमें आप देखेंगे तलाक के लिए यानी कि इरेलीवेंटेबल ब्रेकडाउन का आधार इसमें जो है डिस्कस किया गया था, यानी कि तलाक से संबंधित ये मामला था। supreme court ने अनुच्छेद 142 का उपयोग करते हुए यदि किसी विवाह को फिर से ठीक करना संभव के संभव ना हो, अगर किसी विवाह को फिर से ठीक करना संभव ना हो तो उसे समाप्त करने की अनुमति दी। ठीक है, कोर्ट ने यह निर्धारित किया कि तलाक देने के लिए विवाह के टूटने के बिंदु पर विचार किया जाए और इनके लिए कानूनी मानदंड का के तहत लंबी लगाव अवधि और मध्यस्थ प्रयासों का मूल्यांकन किया जाए। तो यानी कि डाइवोर्स के ऊपर जो है ये मामला था, डाइवोर्स के ऊपर ये मामला था जो कि बहुत ज़्यादा जो है इम्पोर्टेंट हो जाता है आम ज़िंदगी को लेकर। तो ये सभी जजमेंट को मैं काफ़ी डिटेल में बताऊंगा आपको आगे चल के। ये जो आपका लेक्चर रहेगा इसमें आपको मैं वो सारे जजमेंट के मुख्य पॉइंट्स जो आपको यहाँ पे समझा रहा हूँ। अगला है जो इनका जजमेंट है वो है central public information officer versus Subhash Chandra Agarwal 2019 का ये मामला है दोस्तों। इस मामले में क्या होता है अगर आप देखें, इसमें भी पांच जज की बेंच बैठी थी और इसमें मुख्य न्यायाधीश के कार्यकाल को सूचना के अधिकार के दायरे में लाने की बात की गई थी। चीफ जस्टिस के कार्यकाल जो है कि का, कार्यालय को, चीफ जस्टिस का जो कार्यालय है उसको आरटीआई के अंदर लाने की बात जो है इसके अंदर इस केस के अंदर किया गया था। सोचिए कितना इंपॉर्टेंट जजमेंट हुआ ये। इसमें क्या कहा गया, supreme court ने दिल्ली उच्च न्यायालय के फैसले को सही ठहराते हुए मुख्य न्यायाधीश के कार्यकाल को जो है सूचना के अधिकार के अंतर्गत लाने का निर्णय लिया, ठीक है। और न्यायमूर्ति sanjeev khanna ने जो है इस निर्णय में कहा कि न्यायपालिका की स्वतंत्रता और जवाबदेही एक साथ चलती है और दोनों का संतुलन होना चाहिए। सोचिए जो चीफ जस्टिस का जो ऑफिस है दोस्तों वो भी जो है अब आरटीआई के अंदर आता है इस जजमेंट के वजह से, और इस जजमेंट को देने वाले sanjeev khanna. तो सोचिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये जो हो जाता है आम नागरिक के लिए। इसके बाद जो अगला जो जजमेंट है वो Anna Mathew versus supreme court of India 2023 का मामला है। इस मामले में देखेंगे न्यायमूर्ति sanjeev khanna और न्यायमूर्ति बी आर गवई की बेंच थी, यानी कि ये थे दो जज की बेंच थी इसके अंदर। अब उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति की न्यायिक समीक्षा की बात जो है सामने आई थी। उच्च न्यायालय जो हाई कोर्ट्स हैं, हाई कोर्ट में जो एडवोकेट्स की नियुक्ति होती है उसकी न्यायिक समीक्षा की। supreme court ने इस मामले में स्पष्ट किया कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की पात्रता पर निर्णय केवल संविधान द्वारा निर्धारित मानदंडों के आधार पर किया जा सकता है, जबकि उनकी उपयुक्तता न्यायिक समीक्षा के दायरे में नहीं आती है। यानी कि न्यायिक समीक्षा के दायरे में जो है उनकी उपयोगिता नहीं आती है, संविधान के आधार पर जो है वो किया जाता है। ये बात जो है इसमें कहा गया था, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगला केस है जो कि ओएनजीसी वर्सेस एफकॉन्स का 2022 का ये मामला है। इस मामले के अंदर तीन जज की बेंच बैठी थी दोस्तों, और तीन जज की बेंच ने जो है मध्यस्थता में मध्यस्थ के शुल्क निर्धारण की प्रक्रिया की बात की थी। अब इसमें आप देखिए supreme court ने यह निर्णय दिया था इसके अंदर, जिसके अंदर ये भी जज थे sanjeev khanna, इन्होंने निर्णय दिया था कि स्वयं अपने शुल्क का निर्धारण करने का अधिकार नहीं है, किसी व्यक्ति को स्वयं अपने शुल्क का अधिकार निर्धारण करने का अधिकार नहीं है। उन्हें शुल्क का निर्धारण एक निर्धारित प्रक्रिया के तहत किया जाना चाहिए और यह प्रक्रिया एक तरफा नहीं हो सकता। ठीक है, तो ये जजमेंट जो है आपका इसके अंदर जो है वो दिया गया था। ये सारे जजमेंट जो है वो पब्लिक से रिलेटेड हैं, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस जजमेंट को अगर आपको चाहिए तो आप मुझसे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, चंदन सर testbook. मैं लाइव क्लास भी लेने वाला हूँ, जल्द ही चालू करूँगा, इसलिए आप जो है टेलीग्राम चैनल पर मुझसे ज़रूर जुड़िए, चंदन सर testbook. इससे आप जुड़ेंगे तो आपको जो है इस वीडियो का और आने वाले सभी वीडियोज़ का जो है पीडीएफ आपको जो है वो मिल जाया करेगा, जिससे आप जो है अपने करंट अफेयर्स को जो है वो बढ़ा सकते हैं। तो आशा करता हूं कि ये वीडियो, ये क्लास आपके लिए जो है काफ़ी अच्छा लगा होगा आपको। और जितने छः केसेस को मैंने आपको बताए हैं, ये छः केसेस के ऊपर आपको डिटेल्ड वीडियो चाहिए तो बताइएगा, एक एक करके सबके ऊपर जो है वीडियो लेकर आऊँगा, ताकि जो है आपके जुडिशरी करने के प्रिपरेशन को जो है और आसान बनाया जा सके। तो चलिए आगे हम लोग जो फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।